हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Tecno Spark 20c phone में आप लोग navigation bar को kaise change kare सकते हो। अगर आपके पास एक Tecno Spark 20c phone है और इस फ़ोन में जो है आपको नेविगेशन बटन्स को चेंज करना है, तो देख सकते हैं मेरे फ़ोन में कुछ इस तरीके का नेविगेशन बटन्स लगे हुए गाइस। यहाँ पर थ्री बटन नेविगेशन मेरे फ़ोन में लगा हुआ है। तो अगर आपके फ़ोन में भी ये वाला navigation bar लगा हुआ है या दूसरा वाला लगा हुआ है तो कैसे आप लोग चेंज कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। navigation bar को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस सिस्टम का। तो इस सिस्टम के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस सिस्टम नेविगेशन का। तो इस सिस्टम नेविगेशन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पर दो navigation bar देखने को मिलेंगे, एक है गेस्चर नेविगेशन और एक है थ्री बटन नेविगेशन। तो अगर आपको navigation bar को चेंज करना है गाइस तो जो भी सेट किया हुआ है उसके ऑपोजिट में अगर थ्री बटन नेविगेशन लगा हुआ है तो गेस्चर पे क्लिक करेंगे, गेस्चर लगा हुआ है तो थ्री बटन नेविगेशन पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करते ही आपका जो navigation bar है गाइस वो चेंज हो जाएगा। तो मेरे फ़ोन में देख सकते हैं गाइस हमारा जो navigation bar है वो चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर अभी कुछ इस तरीके से navigation bar को चेंज मतलब यूज़ करना पड़ रहा है। तो अगर आपको navigation bar चेंज करने के बाद चलाने में दिक्कत हो रहा है तो यहाँ पर ट्यूटोरियल है, ट्यूटोरियल में आप लोग जाके सीख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Tecno Spark 20c phone में navigation bar को चेंज कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।